और बाई दो की लोग यहार चाल यहार चाल जा लेटर लिख दिया शे कियामिज इसुटेर गुंड्द से करते हैं तो यहार एक्विली है जिस पर पूरा स छसाअम लगा को यार एक मात्र घर से फूरे वैलीलों थैखरकु सुनसान पहार पर बождब द्रीड़ी कराइ थैंगकि बाई बारिश नहीं हो रही थी और वह चाहर रहे थे कि बाई बारिश हो जाए बस वह परशान हो यहीं गाँ तो देखने था बहुत चाइए ना이에то हो नहीं वाली है फिर उनकी जो पत्नी जो घर में खाना बना रहे थी दिनर बना रहे थी रात का ठीक है आगर ऊपर वाली ने कब किया सब को या उने की बुला या सबका खाना रेड़ी है आजाओ ऑजिसे उसा बारिष होने लगी बारिष की बुंडें गिरने लगी और फिर चच्छा बाइब दिल कोले हम स्ने रिंख कंपर कि वाई किसी भी किसान के लिए बारिश यार इसे के समानी होती है कि अगर आपिश अच्छा हुआ तो फसल अच्छी होगी तो उन्हें ज्यादा प्रॉफित होगा ठीक है और फिर हमारे जूमता हुए घर से बाहर निकलते हैं और बारिश की बुने को अपने सर लगे किरने लगते हैं आ 우와 डे घृते खंते हैं तो तुम्हें पता ये फसल बरबाद हो जायगी अठरके बाहर बाहर एंज्ड आते और लोग घर के माहर दोड़ते हूए जाते हैं ठीक है और और उल सकते हैं ठीक है और अब हमारे चचा की एकदम फटके चार हो रखी थे क्योंकि भाई ओले जो है बहुत ही तेजी से गिर रहे थे फिर चचा कहते हैं कि अगर यह ओला नहीं रुका ना तो मेरी पूरी फसले बरबाद हो जाएगी मैं बरबाद हो जाओंगा लुट जाओंगा मैं तो और बिल्कुल ऐ जा रहा था ना बाई एकदम वाइट वाइट दिख रहा था मतलब घर पे ओले फसले पे और सब जगह ओले जमीन अगदम उजली दिख रहे थे लग रहा था जैसे किसने नमक भी खेर दिया पूरा उजला का उजला ठीक है और फिर चचा करते हैं मैं तो लुट गया रहे बरबाद हो गया मैं मैं तो क्यूंकि एक भी एक सिंगल पता भी नहीं बचा था उनके फसल का उनके ख्राओं का मखाईं का जो खेत आना उनमें से बहाई पता भी नहीं बचा था साला का सारा सब चीज बरबाद हो गया पूरा फुली डिस्ट्रॉय हो चुका था और फिर भाई उनकी आत्म अगदम पुरी दुख हो जाती है उनका जो आत्मा है वह रो रहा था कहते हैं मैं तो बरबाद हो गया इस साल मैं भूखे मर जाऊंगा वह को खराब खराब कर देता है मतलब खा जाता सारे फसले खा जाता है ठीक है और इसलिए हमारे चचा कहते हैं कि जितना इस ओलेने मेरे फसल बरबाद किया है इससे कम ही एक और फिर कोई जुगार हो चलादे यार सब मुझे पता है कि हमारे पास फसले नहीं है, सब चीज बरबाद हो चुका है, लेकिन फिर भी एक उमीद है, उपर वाला, और वो उपर वाला ही हमारी जान बचाएगा, और भाई वो फिर पूरी रात सोते नहीं है, बस इसी होप पे टिके हुए रहते हैं कि मैं भगवान से लेटर लेटर लिख सकते हैं, तो वो डिसाइड करते हैं कि मैं भगवान को पत्र लिखूँगा, फिर वो भगवान को पत्र लिखते हैं, कि हे परबु देखो, मैं तो पुरा बरबाद हो चुका हूँ, लुट गया हूँ, आपने जो ओले गिरा है, उससे मेरी पूरी फसल परबरबाद हो गई है, मैं क्या करो, मुझे कुछ नहीं सूज रहा, किरिपे आप मुझे 100 पेजोस दे दे, ठीक है, जिससे मैं अपनी जिंदगी चला लूँ, मतलब कि यार वो 100 पेजोस मांगते हैं, पेजोस क्या है, भाई पेजोस जो है न करेंसी है, जो कि मैक्सिको, अरिजेंटीना साइड में चलती है, ठीक है, उस साइड में माउंटेनियर इलाका में चलता हो धार, ठीक है, अभी जाकर गोल पर सर्च मारोगा, वन पेजोस इक्वल टू हमाच रूपीज, तो लगब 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 डेर रूपय दिखाएगा तुमें, ठीक है, ठीक है, यह सब एक्स्ट्रा बाते हैं, इस सब भूल जाओ, तो वो हेंडरेट पेजोस के बारे में रिक्वेस्ट करते हैं, कि प्लीज आप मुझे हेंडरेट पेजोस दे दे, जिससे मैं अपना जिंदगी चला लूँ, फिर से मैं एक नई फसल बो सकू ठीक है, और वो जाकर उस पोस्ट में से पोस्ट मास्ट के पास जाता है वो, पोस्सट मास्टर को काता है देखिए सहिए, यह क्या लिखा है इसने, और जब Postmaster पढ़ता है तो वो भी हस्ता करता है यह क्या पेहुता लिख दिया भगवान को लेटर सब हस्ते है ठीक है और फिर थोरे दर बाद इनके सब सिरियस हो जाते हैं और कहते हैं कि देखो इस इंसान का भगवान पर भरोसा है ठीक है तो इसका भरोसा ना उठे इसलिए हम लोग कुछ पैसा इखटा करेंगे और इसे देंगे वह ऐसा डिसाइड करते हैं और फिर पोस्ट मास्टर खूद जितने भी करमचारी थे पोस्ट आफिस में वो सारे के सारे और कुछ सब मिलाकर कुछ पैसे खटा करते हैं लग लग हाप से जादा सभी बताऊं तो यार सतर पेजोज इखटा कर पाते हैं 100 पेजोज उनके लिए नमुम्किन सा था क्योंकि उनकी भी लाइफ है ठीक है तो जैसे तैसे करके वह लोग सतर पेजोज को इखटा करते हैं ठीक है और अगले संडे ना हमारे चाचा जल्दी आ जाते हैं क्या मुझे बताओ प्लीज मुझे बताओ जल्दी जल्दी तो भाई जो भी पोस्ट मास्टर थे वह डिसाइड कर लेते हैं ठीक है और जाकर उसे दे देते हैं वह लेटर उसको थर्मा देते हैं और हमारे चाचा जैसे उस लेटर को लेटर आए भाई उसमें पैसे होंगे मतलब यार उसे इस बास है कोई भी आइडिया नहीं होता कि क्या भगवान मी लिटर लिखके मैं पोस्ट करते हैं उन्हें रिप्लाई देंगे पिसमें कल्फिडेंस था कि भाई लेटर तो आएगा याएगा वो लेटर को कि इन्हीं का किया धरा इन्होंने मेरा पैसा चुरा लिया है वो तुरंस जाते हैं अगले विंडो पर वहां से एक फॉर्म लिखते हैं और फिर से एक भगवान को लेटर लिखना शुरू करते हैं कहते हैं यह भगवान देखिए जितना मैंने आपसे मांगा था न मुझे उतना नहीं मिला है बस मुझे 70 पेजोज ही मिला है ठीक है तो बाकी का जो बचा हुआ 30 पेजोज है वह भी आप मुझे दे दीजिए ठीक है मुझे पोस्ट कीजिए क्योंकि मुझे इसकी बहुत जरूरी है इतने में तो मेरा गुजारा नहीं हो पाएगा और हाँ इस बार चप्टर खतम होता है मतलब कि अच चा नहीं और उदोसर मॉखा मिलै कि भगवान को लेटर लिखने का मुझे तुम क्या बोले मुझे तो अधिकतर बचा यही एगा बहुत इस बार मैं लोग इस पे लिकरते वह वह भी लाइक करना चलो तो वीडियो चलो वीडियो को चलो तुम्हें मिलता तुम्हें नेक्स वीडियो में, बबाई